भारत की तस्वीर सच ही मिशन है किस पार्टी से आपने जनता पार्टी से जय क्या कहिंके राम चरित मानस को लेगी सवाल हम पहले कर लेते हैं राम चरित मानस पर क्या कहा जाए इन लोगों की बुद्धिक हराब है और कुछ नहीं कहा जा सकता है गोस्वामी जी लिखे हैं तो गोस्वामी जी उस काल खंड में थे आसे 500 ब्रस पहले और उसके बाद आज उस पर चर्चा हो रही है वो भी बिना मतलब का और राम चरित मानस पर पता नहीं कितने लोग रिसर्च करके यहां से विदेशों तक और तमाम इस विद्यालेओं में जो राम चरित मानस उसके रिसर्च करके और आज प्रोफेसर बन गए क्या क्या बन गए और उस पर हम यह लोग जुठे ले करके टिपड़ी करके बैठे हुए हैं यह इसको हम एक उच्छी मान सकता है किसंगय लंगे और कुछ नहीं यह उच्छी मान सकता है तो हम अभी बात कर रहे हैं आप से आप हमारे साथ बलिया के ही बागी बलिया के नेता हैं क्या नाम है सर आपका अमरनाथ राय सर क्या कहेंगे जो आजकल विकास की बात होती है सरकारे विकास की बात करती है लेकिन बीच में रामचरित मानस का मुद्दा उड़ जाता है कहीं न कहीं गुमरा करने की राजनिती नहीं होती जो भी लोग इस तरह की बात कर रही है अगर मालीजी हम लोग के मुझतलन हैं उसकी पूजा कर ते हैं हम लोग उसी से प्रेना के द्वारा हम चलते हैं पर गलत टिपडी इससे पहले सब्दों का बात है जिसे माली यह सभी लोग जानते है कि आधी भासा में राम स्रीतर मानस को लीखा गया है तालन की बात होती है तालन सब्द जो है आधी है तालन की मतलब देखना देखो तालना इन देख रहाँ में दिखना है तो यह सब्द गलत है यह लोग बात जो कर रहे हैं गलत कर रहे हैं जो भी यह हो रहा है ग्रंद के ऊपर यह एकदम गलत हो रहा है प्रदेश में सुसासन है अच्छे मतलब यहां पे कारेकाल चल लहा है जोगी जी अपना वो प्रकोब बढ़ाए पड़े हैं चारो तरफ इसलिए यहां सुसासन समझ करके इंवेश्टर समीती के लोग यह जो भी बेवसाई आ रहे हैं इनके किरिया कलापों को देख करके आ कि भई यहां हम सिप साइड रहेंगे अपना दंदा बढ़ाएंगे करेंगे और यूपी का विकास होगा पूरे देश का विकास होगा और इन लोगों की दुरगामी सोच है जोगी मोदी जी का मैं फैन हूँ बहुत दिल से हिर्दे से उन लोगों का स्वागत करता हूँ भारत की तस्वीर सच ही मिशन है